Dear Students, Welcome to my YouTube Channel. आज हम डिसकस करने वाले हैं Social Science, Social and Political Life का Chapter 2nd का Question 1st. Let us begin. I carry my heart. Question 1st. List the different types of religious practice that you find in your neighborhood. This could be different forms of prayer, worship of different gods, sacred sites, different kinds of religious, music and singing etc. Does this indicate freedom of religious practice? My Dear Students, इस Question में यह पूचा गया कि विविन परकार की धार्मिक परताओं की सूची बनाओं और जो आप अपने प्रोस में पाते हैं, यह प्रात्ना के विविन रूप हो सकते हैं. विविन देवताओं की पूजा, पवित्र इस्तल, विविन परकार के धार्मिक संगीत और गायन आदी और इसमें एक और कॉश्चन यह पूचा गया, क्या यह धार्मिक अभ्यास की स्वतनतरता को दर्साता है? आंजर देखते हैं, डिफरेंट टाइप्स ओप रिलिजियस एक्टिविटीज प्रेक्टिज इन आर लोकिलिटी आर, हमारी इलाके में प्रचिलीत विविन परकार की धार्मिक गतिविद्या इस परकार है. जागरन, नगरकिर्तन, नमाज, सिंगिंग कैरल्स, हवन, सुंदरकान, अखंट पात, फास्टिंग, प्रोग्राम्स इन जैन टेम्पल. Yes, these practices indicate freedom of religious practice in our country. My dear students, हाँ, ये परताएं संकेत करती हैं हमारे देश में धार्मिक अभ्यास की स्वतंतरता को. Thank you, have a nice day.